इस वीडियो लेक्चर को देखने वाले सभी सम्मानीय साथियों को मेरा नमस्कार है। जैसा कि विषय आपको आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये है कक्षा छः से आठ गणित विषय की उड़ान अध्यापक मार्गदर्शिता। और मैं आपको बता दूं कि कक्षा आठ की अध्यापक मार्गदर्शिता का वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूं। कक्षा आठ के स्टूडेंट्स की कंप्लीट वर्कबुक का सॉल्यूशन भी मैं अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी और आई बटन पर भी। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको कक्षा सात की अध्यापक मार्गदर्शिता को डिस्कस आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये आप सबके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी। सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना आप वीडियो बंद ना करें और मेरे चैनल पर अवेलेबल कक्षा छः, सात और आठ के उड़ान के सभी सॉल्यूशंस को आप अपनी कक्षा के सभी विद्यार्थियों के साथ कृपया ज़रूर शेयर करें। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये कक्षा सात है हमारी और यहाँ पर पाठ क्रमांक, पाठ का नाम और अपेक्षित दक्षताएं हैं जिन्हें इस वर्कबुक में शामिल किया गया, जो कि क्वार्टरली है। तीन महीने का हमारा जो सिलेबस है अप्रैल मई जून का, उसमें शामिल किया गया है। पहला पाठ है पूर्णांक, जिसकी हमारी दक्षता है मैट सेवन जीरो वन, यानी कि इसको करने के बाद विद्यार्थी पूर्णांकों की गुणा और भाग कर सकते हैं, उनकी संक्रियात्मक गुणों की व्याख्या कर सकते हैं। संक्रियात्मक गुण यानी संक्रियाएं लगाना, यानी जमा घटा गुणा भाग लगाकर, कम्यूटेटिविटी, एसोसिएटिविटी यानी कि साहचर्य का नियम, क्रम विनिमय का नियम और अपना एडिटिव आइडेंटिटी, इनवर्स वगैरह के जो नियम हैं उन सबको बच्चा अच्छी प्रकार समझ सके, इस चीज़ का हमने प्रयास करना है इस चैप्टर की वर्कबुक को हल करने के बाद। दूसरा चैप्टर हमारा आ जाता है भिन्न और दशमलव, जिसकी दक्षता सात सौ दो नंबर पर है। और हमें बच्चों को क्या-क्या सिखाना है कि इस वर्कबुक को करने के बाद विद्यार्थी भिन्न और दशमलव को गुणा और भाग कर सकते हैं और इनके प्रयोग से अपने दैनिक जीवन की समस्या को किसी प्रकार से भी वो हल कर पाएँ, इतना हमें प्रयास करना है। ठीक है, आगे चलते हैं साथियों। ये है आ, एक मिनट भाई, पूर्व अपेक्षित दक्षताएं। पूर्व अपेक्षित का मतलब जब बच्चा आ, सातवीं में आया है तो वो छठी तक क्या पढ़कर आ रहा है वो आपने उसकी जांच करनी है। तो पहली दक्षता ये है छः सौ तीन, जिसमें विद्यार्थी पूर्ण संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित और व्याख्या कर सकते हैं और उन पर चारों संक्रियाएं कर सकते हैं। क्या कहता है कि संख्या रेखा पर दिखा सके और चारों संक्रियाएं यानी जमा घटा गुणा भाग कर सके। दूसरी आ जाती है सात सौ आठ, विद्यार्थी क्या कर सके, पूर्णांकों का अन्य संख्याओं से संबंध की व्याख्या कर सके, यानी पूर्णांकों का भी प्राकृत से क्या संबंध है, पूर्ण से क्या संबंध है, पूर्णांक से, उनको पूर्णांकों को भी संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं और उन पर गणितीय संक्रियाएं कर सकते हैं। यानी इतना सब कुछ बच्चे ने छठी कक्षा में पढ़ लिया हो।
उसके बाद 410 नंबर की है, जिसमें विद्यार्थी एक बटा दो, एक बटा चार, एक बटा तीन, तीन बटा चार, चार बटा चार को छायांकित भाग से दर्शा सकता है और छायांकित भाग से भिन्न की पहचान कर सकता है। तो इन सब की आपने जांच भी करनी है। भाई बच्चे को आपने के चॉकलेट दे दी और उसके ये छः भाग कर दिए, दो को आपने रेखांकित कर दिया तो बच्चा बता सके कि ये दो बटा छः है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 609 विद्यार्थी भिन्नों को चित्रों के माध्यम से दर्शाते हैं और चित्रों से भिन्न को समझते हैं और भिन्न को संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं। इस चीज़ की हमने जांच करनी है। उसके बाद 610 नंबर हमारा आ जाता है, भिन्नों को मिश्रित उचित अनुचित भिन्नों में बदल सकते हैं। यानी बच्चे को अगर मिश्रित आ, कोई भी भिन्न है उसको मिश्रित भिन्न में बदल सके, उचित में यानी अंश छोटा हर बड़ा या अंश बड़ा हर छोटा वाले भिन्नों में बदल सके, समान और असमान भिन्नों की तुलना कर सके, उन्हें जोड़ और घटा से दैनिक जीवन की समस्याओं को हल कर सकता है। हम ये मान के चल रहे हैं। आगे बढ़ते हैं 611 पे। विद्यार्थी दशमलव को चित्रों के माध्यम से और संख्या रेखा संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं, भिन्नों में बदल सकते हैं, दैनिक जीवन की समस्याओं में जोड़ और घटा का प्रयोग कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें इन पर संबंधित कुछ क्रियाकलाप पहले कक्षा कक्ष में करवाने हैं, इन चीज़ों की दक्षता की जांच करनी है, तभी हमें आगे बढ़ना है। अगर बच्चा इन दक्षताओं में पारंगत नहीं है या कुछ उसको ज्ञान नहीं है तो थोड़ा हमें प्रयास करना है कि पहले उन्हें हम ये दक्षता सिखा सकें। विद्यार्थी भिन्नों को चित्रों के माध्यम से दर्शाते, चित्रों से भिन्न को समझते और भिन्न को ये पहले भी आ चुका है, अभी जस्ट ऊपर आया है। आगे बढ़ते हैं हम, इसी को इसने दोबारा लिख दिया है, ठीक है। 505 विद्यार्थी भिन्न और मिश्रित भिन्न को पढ़ लिख और निरूपित कर सकते हैं। 507 चित्रों के माध्यम से विद्यार्थी दशमलव को एक बटा दस और एक बटा सौ के भाग के रूप में पहचान और लिख सकते हैं और विद्यार्थी भिन्नों को एक बटा दस और एक बटा सौ में परिवर्तित कर सकते हैं। और यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ है कि अध्यापक छात्रों से पूर्व अपेक्षित दक्षताओं की जानकारी के लिए प्रश्न करें, ठीक है। तो पहले हमें प्रश्न करने हैं, फिर हमें आगे अपनी निर्धारित दक्षता पर बढ़ना है। तो हमारे दो चैप्टर हैं सातवीं कक्षा के, पहला चैप्टर हमारा है पूर्णांक और दूसरा चैप्टर रहेगा भिन्न और दशमलव। आप देख सकते हो साथियों, यहाँ लिखा हुआ है डायग्नोस्टिक टेस्ट, यानी पहले आपने जो पूर्व अपनी सक्रिय पूर्व आधारित जो दक्षताएं थी उन पर आपने प्रश्न यहाँ पुटअप करने हैं। तो ये देखिए, पूर्णांकों से संबंधित प्रश्न, सत्य और असत्य कारण सहित बताएं। क्या सभी प्राकृत संख्याएं पूर्ण होती हैं? क्या सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत होती हैं? और क्या सभी पूर्णांक प्राकृत होते हैं? पहले हमें इस चीज़ की जांच करनी है। आप क्या करो, बच्चे को प्राकृत संख्या लिख कर दे दो, एक दो तीन चार डैश डैश डैश। फिर आप बच्चे को लिख दो भाई पूर्ण संख्याएं, जीरो एक दो तीन चार, और फिर आप बच्चे से पूछो कि जितने नंबर ऊपर हैं क्या वो नीचे वाले उसमें लाइन में भी दिखाई दे रहे हैं, तो बच्चा साफ तौर पर दिखाएगा कि हाँ सब दिखाई दे रहे हैं, एक भी दिख रहा है, दो भी दिख रहा है, तीन भी, चार भी, अर्थात जितनी संख्याएं ऊपर थी वो सब नीचे हैं, तो सभी प्राकृत संख्याएं क्या हो जाएंगी, पूर्ण हो जाएंगी। तो यहाँ हम हाँ लिख देंगे, लेकिन पहले आपने ये बच्चों से पुटअप करना है क्वेश्चन, ठीक है। तो इसका जो हमारा आंसर आ जाएगा वो हाँ आ जाएगा। क्या सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत होती तो उसको उल्टा कर देना, पूर्ण ऊपर लिख देना, प्राकृत नीचे। स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रहा है कि जो ऊपर जीरो है वो नीचे वाली लाइन में नहीं है, तो ये सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत नहीं होंगी। बच्चा ना बता पाए तो आपने फिर उसे बताना है। और क्या सभी पूर्णांक प्राकृत होते हैं, तो इसको भी लिख दीजिए नहीं, कुछ यहाँ पूर्णांक लिख दो, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक। बच्चा देखेगा कि इनमें से बहुत सी संख्याएं प्राकृत में नहीं हैं, तो इस प्रकार हम बच्चे को सिखा सकते हैं। तो यहाँ हाँ, यहाँ नहीं, यहाँ पर भी नहीं आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम संख्या रेखा पर। दूसरा प्रश्न हम क्या पूछेंगे बच्चे से, बच्चे की संख्या रेखा से संबंधित जांच करने के लिए हमें पूछेंगे संख्या रेखा पर निम्न संख्याएं अंकित करो। चार, तो हमने बच्चे को बताना है कि ऐसे चार पे डॉट, बच्चा बता दे तो बहुत बढ़िया, नहीं बता दे तो फिर आपने बताना है। छः, अब छः तो दिख नहीं रहा तो उसको बताओ कि संख्या रेखा आगे बढ़ेगी, इतने ही अंतराल पर पाँच, छः, सात, आठ हम लिख सकते हैं। तो छः पे डॉट लगा देंगे, आठ पे डॉट लगा देंगे, माइनस दो पे डॉट लगा देंगे और ये माइनस चार को संख्या रेखा पर दर्शा देंगे। अब हम बच्चे को ये पूछेंगे चार जमा घटा तीन, तो बच्चे को क्या करना है, आपने ना ज़मीन पे बना लेना संख्या रेखा और ऐसी पाँच छः पॉइंट आगे और पाँच छः पॉइंट पीछे लिखकर बच्चे को यहाँ जीरो पे खड़ा करो और उसको हल करना है चार जमा घटा तीन। चार का मतलब बच्चे को कहो कि आप चार बार आगे जाओ, तो बच्चा चार बार आगे गया। अब घटा तीन का मतलब बच्चे को बोलो तीन बार पीछे आए, तो वो तीन बार पीछे आएगा, तो बच्चा कहाँ खड़ा है, एक पर, तो वो अपना उत्तर यहाँ एक लिख देगा। ठीक है, इस तरह से खेल खेल में हम बच्चे को आसानी से सिखा सकते हैं। अगला है घटा पाँच घटा दो। ठीक है, तो एक बार भी मैं ज़रा इसको साफ कर दूँ थोड़ा सा स्क्रीन को। घटा पाँच और घटा दो, तो घटा पाँच का मतलब घटा पाँच यहाँ बनेगा, जीरो से पीछे जाओ एक दो तीन चार पाँच, और फिर घटा दो यानी दो बार और पीछे जाना है, तो ये आ जाएगा माइनस का सात, बीच में ये माइनस का छः है, ये आ जाएगा। माइनस पाँच प्लस दो, तो माइनस पाँच तो ये हो गया, प्लस दो का मतलब दो बार आगे जाना है, तो हम कहाँ आ गए माइनस तीन पर। और पाँच घटा घटा दो, तो पाँच के लिए यहाँ खड़ा है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच। घटा करना है, लेकिन घटा दो करना है तो दोनों घटा के चिन्ह है तो ये जमा में बदल जाएगा और दो बार हम आगे जाएँगे तो हमारा उत्तर प्लस का सात आ जाएगा। तो इस प्रकार हम बच्चे की पूर्व ज्ञान की जांच करेंगे और अब गतिविधि एक के माध्यम से हम सातवीं कक्षा की वर्कबुक पर आ जाएंगे। अध्यापक पूछेगा, बेटा आपके परिवार में कितने सदस्य हैं? अगर आपने मेरी वर्कबुक का सॉल्यूशन देखा है तो उसमें यह सब चीज़ें आई हुई हैं। बच्चा तीन या चार या पाँच बताएगा, फिर आप उनसे पेन पूछोगे, फिर वो बताएगा, फिर आप पुस्तकें पूछोगे, फिर बच्चा बताएगा। जब फिर हम उसको बताएंगे कि जब भी गिनना आरंभ कर रहे हैं तो हम एक से आगे बढ़ रहे हैं, है ना। गिनती करेंगे तो बच्चा एक से गिनना शुरू करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा कह देगा जी मेरे पास जीरो पेन है, यानी है ही नहीं। तो जैसा हमने पूर्व कक्षाओं में जाना, इन गणन संख्याओं को प्राकृत संख्या कहते हैं, ठीक है। फिर आप पूछना क्या आप स्कूल के बच्चों को गिन सकते हो? बच्चा कहेगा हाँ। क्या गांव शहर में रहने वाले व्यक्तियों को गिन सकते हो? अब यहाँ हो सकता है कुछ बच्चे अटक जाएं कि भाई इतने सारे लोगों को कैसे गिनेंगे, तो आपने उन्हें जनगणना का कॉन्सेप्ट बताना है और आपने बताना है कि हाँ हम इन्हें गिन सकते हैं और भारत में रहने वालों को गिन सकते हैं, हाँ संसार के सभी व्यक्तियों। कुछ बच्चे इसमें ना बोलेंगे, लेकिन आपने बताना है कि यस वी कैन काउंट, हम गिन सकते हैं। और क्या आप सिर के बाल गिन सकते हो, आकाश के तारे गिन सकते हो? यहाँ बच्चे सोच में पड़ जाएंगे, सोच में तो हम भी पड़ जाएंगे, हम नहीं गिन पाएंगे। वास्तव में तो देखो हम नहीं गिन पाएंगे, तो हम यही कहेंगे। लेकिन कुछ बच्चे कह सकते हैं कि जी हाँ मशीन बन जाएगी, मशीन गिन लेगी वगैरह वगैरह। तो कुछ कहेंगे गिन सकते हैं, कुछ कहेंगे नहीं गिन सकते। तो इस तरह के विभिन्न प्रश्न हमें मिलेंगे। फिर हम उन्हें संख्याओं की अनंतता के कॉन्सेप्ट पर लेकर जाएंगे कि टीचर क्या कहेगा, अच्छा बताओ अगर आकाश के तार और सिर के बाल गिनने में दिक्कत आए मगर गिन लें तो क्या कोई संख्या होगी? तो बच्चा कहेगा वो बहुत बड़ी संख्या होगी। फिर आप पूछना कि उस संख्या में एक और जोड़ दें तो क्या नई संख्या मिलेगी? तो बिल्कुल मिलेगी, ठीक है ना। आप बच्चे को एक लाख एक करोड़ तक तो लिख के दिखाई सकते हो, तो आप एक करोड़ तक का एग्जाम्पल बच्चे को देना कि भाई एक करोड़ बाल मान लो है सिर में और उसमें एक जोड़ो तो एक करोड़ एक हो जाएगा। अब आप उनसे पूछो भी कोई ऐसी संख्या जो सबसे बड़ी हो, तो बच्चा सोच में पड़ जाएगा। लेकिन जब हम बात को आगे बढ़ाए बढ़ाओगे, देखो आप कराओगे बच्चों को बोर्ड पे अच्छे से, तो आप उसको एक करोड़ एक करोड़ एक, एक करोड़ दो इस तरह बताओगे कि दस करोड़ सौ करोड़ अरब खरब नील, इस तरह से आप आगे बढ़ोगे। तो हम बच्चे को ये बताना चाह रहे हैं कि कितनी भी बड़ी संख्या क्यों ना हो, उसमें एक जोड़ने पर उससे भी बड़ी संख्या आ सकती है। अतः दुनिया में कोई भी सबसे बड़ी प्राकृत संख्या नहीं होगी, अर्थात प्राकृत संख्याओं की गिनती अंतहीन है, ठीक है। तो साथियों वैसे तो आप सब बहुत ही अनुभवी हैं, आपको किसी इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम डिस्कस कर रहे हैं ताकि डिस्कस करने से आपको इसको पढ़ने में ज़्यादा समय ना लगे। अब चलते हैं, हमने पूर्व कक्षा में जाना था कि एक जोड़ने पर परवर्ती संख्या, नहीं नहीं ये गलत लिख रहा है, एक जोड़ने पर नहीं एक घटाने पर तो परवर्ती संख्या होती है।
नहीं, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मैं ही गलत बोल गई। एक जोड़ने पर परवर्ती संख्या होती है और एक घटाने पर पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त होती है जो उससे एक कम होती है। तो बच्चों से परवर्ती प्रीडिसेसर और पूर्ववर्ती, उल्टा बोल रही हूँ, परवर्ती सक्सेसर और पूर्ववर्ती प्रीडिसेसर संख्याओं के बारे में हम पूछेंगे। तीन की पूर्ववर्ती क्या होगी? पूर्व माने पहले, यानी तीन से एक कम, तो बच्चे को बोल दो तीन में से एक घटा दो। एक की पूर्ववर्ती का मतलब एक में से एक घटा दो, तो बच्चा कहेगा शून्य, इसका मतलब शून्य भी एग्जिस्ट करता है। अब बच्चा शून्य से शुरू करेगा तो प्राकृत के बाद हम उसे कहाँ पर ले जाएंगे? पूर्ण संख्याओं पर ले जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, दूसरी गतिविधि हम बच्चे से क्या कराएंगे? आमतौर पर शून्य का अर्थ कुछ भी नहीं बोल दिया जाता है। यहाँ पर अध्यापक एक क्रियाकलाप के माध्यम से स्पष्ट कर सकता है। अध्यापक अपने हाथ में तीन चौक लेकर उंगलियों के बीच में पेन दबाएगा और बच्चे से प्रश्न करेगा कि मेरे हाथ में कितने चौक हैं, मेरे हाथ में कितने चौक हैं। ठीक है, तो भाई अब तीन चौक ले लिए, बच्चा कहेगा जी तीन चौक है। अब एक चौक हटा लो आप तो बच्चा कहेगा दो चौक है, एक और हटा लो तो बच्चा कहेगा एक है, फिर एक और हटा लो तो बच्चा कहेगा कुछ भी नहीं, एक भी नहीं। लेकिन चौक रेक भी नहीं है, पेन तो है ना आपके हाथ में। तो अब एक भी नहीं, अच्छा बताओ, एक भी चौक शेष नहीं बचा तो इसे कैसे लिखेंगे? तो निरुत्तर ये तो कह रहा है कि बच्चा शायद निरुत्तर रहे, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपकी कक्षा में कोई ना कोई बच्चा आपको बताएगा कि उसके लिए हम शून्य का प्रयोग कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ बच्चों को बताएंगे कि कोई भी वस्तु एक भी ना हो, यानी हो ही ना, तो उसे शून्य लिखा जाता है। कुछ भी नहीं कहेंगे, कुछ भी नहीं का मतलब हाथ में चौक तो शून्य है लेकिन पेन तो है ना, तो कुछ भी नहीं कहकर शून्य कहेंगे हम। हम कहते हैं कि कक्षा में एक भी हवाई जहाज़ नहीं है, यानी शून्य हवाई जहाज़ है, लेकिन ये नहीं कह सकते कि कक्षा कक्ष में कुछ भी नहीं है, क्योंकि कक्षा कक्ष में तो टीचर भी हैं। ऐसे भी नहीं कह सकते कुछ भी हवाई जहाज़ नहीं है, तो शून्य हवाई जहाज़ है, ऐसे कहना हम बच्चे को सिखाएंगे। उसके बाद क्या कहता है कि हम संख्या रेखा की सहायता से बच्चे को जमा घटा गुणा भाग का अभ्यास करवाएं। मैंने पूरी वर्कबुक का सॉल्यूशन सातवीं कक्षा का करवा दिया है, तो आप वहाँ से देखें, वहाँ से भी आपको बहुत मदद मिलेगी और आप अपने बच्चों को आराम से करवा सकते हो। फिर हमें ये बताना है कि पूर्ण संख्या योग और गुणनफल के अंतर्गत क्लोज्ड होती है, संवृत होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर दो पूर्ण संख्याओं को जोड़ोगे तो उत्तर पूर्ण आएगा, दो पूर्ण संख्याओं को गुणा करोगे तो उत्तर पूर्ण आएगा। और घटा और भाग के अंतर्गत संवृत नहीं होती, क्लोज्ड नहीं होती। कहने का मतलब है कि दो पूर्ण संख्याओं की घटा और भाग वापस से पूर्ण नहीं होगा। अगला नियम हम बच्चों को क्या बताएंगे कि गुणा और जोड़ क्रम विनिमय है। क्रम विनिमय का मतलब भाई तीन जमा चार, चार जमा तीन के कम्यूटेटिव, और तीन गुणा चार, चार गुणा तीन के बराबर, ये कम्यूटेटिविटी हो जाती है। फिर हम बच्चों को बताएंगे कि ये साहचर्यता का नियम भी है, एसोसिएटिविटी भी है, यानी कि तीन ले लिए हमने, A dot B dot C करें या A dot B dot C करें तो इक्वल आएगा। तो इस प्रकार से हम सभी गुणों को बच्चों को कार्यपत्रक के माध्यम से आप लोगों ने कराना है। अब हम तीसरी गतिविधि पर आ जाते हैं।
जल्दी जल्दी से मैं पढ़ के बताती हूँ, आप सब बहुत गणमान्य साथी हैं। पूर्णांक पर एक स्तर की समझ के बाद भी बच्चे ज़्यादातर एक समस्या का सामना कर रहे थे कि वे बड़ी छोटी संख्या पर लगे चिन्हों के अनुसार उनमें फ़र्क नहीं कर पा रहे। जैसे माइनस सात को चार से बड़ा बता रहे हैं बच्चे, क्योंकि सात दिख रहा है उन्हें। तो बच्चों की समस्या को दूर करने के लिए एक गतिविधि करवाई जाए। क्या करवाया जाए? बच्चों से चार्ट पेपर पर तीलियों से सीढ़ी बनवाई जाए या संख्या रेखा बनवा कर गतिविधि करवाई जाए। कुछ तीलियाँ शून्य से ऊपर की ओर सीढ़ियाँ और कुछ तीलियाँ शून्य से नीचे की ओर सीढ़ी बना रही हों। आपने स्थान फिक्स कर देना है कि भाई ये शून्य है, यहाँ से हमारी सीढ़ी नीचे तहखाने में जा रही है, यहाँ से हमारी सीढ़ी ऊपर जा रही है। तो बच्चा फिर नीचे वाली ऋणात्मक हो जाएंगी, भाई नीचे सात पैड़ी नीचे जाएगा बच्चा तो ज़्यादा नीचे चला जाएगा, चार ऊपर जाएगा तो वो ज़्यादा हो जाए, सात माइनस सात छोटा हो जाएगा और चार बड़ा हो जाएगा। तो बच्चों से प्रश्न पूछे कि शून्य से नीचे की संख्या बड़ी होगी या ऊपर की। शून्य से नीचे संख्या को बच्चा छोटी बताएगा, तो आपने उन्हें बताना है कि धनात्मक संख्याओं से शून्य की तरफ अर्थात सीढ़ियों से नीचे उतरने पर संख्या एक छोटी हो रही है। बस सिंपल सी बात है, जैसे जैसे हम नीचे उतरेंगे तो कम होता जाएगा ना, तो नीचे उतरेंगे तो संख्या ऋणात्मक होगी, तो ऋणात्मक संख्याएं छोटी होती हैं धनात्मक संख्याओं से। तो ये क्रियाकलाप हमने गतिविधि बच्चों से करानी है ऋणात्मक और धनात्मक संख्याएं समझाने के लिए। अब आगे हमें है गतिविधि चार नंबर दी गई है पूर्णांकों के बारे में। छोटे बड़े के खेल की समस्या को दूर करने के लिए खेल खेला जा सकता है। कक्षा में बच्चों को दो ग्रुपों में बांटा गया। ये सब आप पढ़ेंगे, आपको अच्छा लगेगा और आप बच्चों से करवाएं भी इनको। खेल को खेलने के लिए बरामदे के फर्श पर एक बड़ी सी सीढ़ी या संख्या रेखा बनाई। पहले एक ग्रुप में से एक छात्र को सीढ़ी पर खड़ा किया, उसके साथ ही छात्रों को पासा फेंकने के लिए लूडो का पासा फेंका गया। शून्य पर खड़े बच्चों को पासे पर आई संख्या पर खड़े होने के लिए कहा जाए। अब दूसरे ग्रुप में से एक बच्चे को शून्य पर खड़ा किया जाए और उसके सभी साथियों को पासा फेंकने के लिए कहा जाए। ठीक है ना भाई, पहले एक बच्चा जीरो पे खड़ा हो गया, उसके साथी ने पासा फेंका, प्लस आया तो वो आगे चला गया, माइनस आया तो पीछे। ऐसे फिर दूसरे ग्रुप का बच्चा आएगा, वो पासे पे खड़ा होएगा, इसी तरह वो भी आगे पीछे जाएगा। अब शून्य पर खड़े छात्र को पासे पर आई संख्या पर खड़ा होने के लिए कहा गया। अब छात्रों को यह पता लगेगा कि जो नीचे की तरफ है जो भी पूर्णांक है वह कम है, ऊपर की तरफ बड़ा है। बार बार इस गतिविधि को दोहराने पर बच्चों को समझ बनेगी। जीत और हार के कारण बच्चे बार बार रुचि से खेलेंगे और जीतने की तरकीब लगाएंगे। अब एक बात का ध्यान रखना, जो इस तरह का पासा आप बनाओगे वो स्पेशल बनाना पड़ेगा, उस पर कुछ संख्याएं जमा की और कुछ घटा की हमें लिखनी होंगी। अब हम एक और गतिविधि पर चलते हैं। गतिविधि पाँच पूर्णांकों की जमा घटा से संबंधित है।
ये रही। सर्वप्रथम बच्चों को संख्या रेखा की मदद से जोड़ना और घटाना सिखाया जाए। फर्श पर एक संख्या रेखा बनाकर छात्र को शून्य पर खड़ा किया, पासे को फेंका, धनात्मक पूर्णांक आने पर आगे जाने को कहा और ऋणात्मक आने पर पीछे जाने को कहा। जिस स्थान पर वह पहुंचता है वह हमारा अभिष्ट हल होगा। इस प्रकार पूर्णांकों के जोड़ और घटा पर बच्चों की समझ बन जाएगी। अभी अभी आपने इसी लेक्चर में देखा हो, इसी वीडियो में मैंने पीछे संख्या रेखा पर करके दिखाया है, तो इसी प्रकार आपने करके दिखाना है। इसी समझ को और विकसित करने के लिए एक और गतिविधि कर सकते हैं। बच्चों को दो समूह में बांटकर सांप सीढ़ी खेलने को कहा जाए। खेल में ऐसे पासे लाने हैं जिन पर कुछ धनात्मक और कुछ ऋणात्मक संख्याएं लिखी हो। मैंने पहले ही आपको बता दिया, ऋणात्मक पूर्णांक लिखे हों। नियम ऐसे होंगे, दो पासों को एक समूह द्वारा फेंका जाएगा, एक समूह दो पासे एक बार में फेंकेगा। किसी के पास पॉजिटिव नंबर आएगा तो खेल शुरू हो जाएगा। पासे पर आए गए पूर्णांकों को जोड़ेंगे। भाई मान लो क्या है कि एक पासा ये डल गया, एक ये डल गया, इस पे तीन आ गया, इस पे पाँच आ गया तो आठ बन गया, घटा पाँच आ गया तो बच्चा पहले हिसाब लगाएगा कि घटा दो बना, उतना ही वो आगे पीछे जाएगा। ठीक है, धनात्मक पूर्णांक आने पर आगे, ऋणात्मक आने पर पीछे की ओर जाएंगे, नीचे की ओर। खेल के प्रारंभ में बच्चों द्वारा कॉपी पर पूर्णांकों को जोड़ा गया, प्राप्त अंतर के आधार पर आगे पीछे बढ़ने को कहा गया, परंतु कुछ देर बाद बच्चे मौखिक रूप से पूर्णांकों को जोड़ने में सक्षम हो जाएंगे। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार ये इसको हम बाद में करेंगे, आज के लेक्चर में मैं पांचवी गतिविधि तक ही कराऊंगी। इसी प्रकार खेल के ये रहा। इसी प्रकार दूसरा खेल पूर्णांकों को घटाने संबंधी खेला गया, जिसमें बच्चों ने दो पासों पर आई पूर्णांकों को घटाकर प्राप्त संख्या के आधार पर अपनी गोटियों को आगे पीछे बढ़ाया। जो दो डिजिट्स आई हैं उनको उन्होंने पहले आपस में घटाया। पहले बच्चे प्रश्नों की संक्रियाओं को रटते थे और भ्रमित रहते थे, तो इस खेल को करने के बाद देखो साथियों ऐसा होगा कि वो खेल खेल में मज़े भी आएंगे, कम से कम ज़्यादा नहीं तो मुझे पूर्ण यकीन है कि पचास परसेंट बच्चे इस खेल में के माध्यम से पूर्णांकों की जमा घटा को ज़रूर सीखेंगे, क्योंकि मैंने छोटी क्लासेस को पढ़ाया हुआ है, वैसे मैं पीजीटी हूँ, लेकिन मैंने संख्या पद्धति बनाकर कक्षा में बच्चों को सिखाया है और बहुत से बच्चे इस माध्यम से आगे पीछे के माध्यम से जमा घटा सीखे हैं। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। बाकी की गतिविधियां और दूसरे लेसन की जो भी गतिविधियां हम उन्हें नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। अगर आपको थोड़ा भी मेरा लेक्चर समझ आ रहा है तो प्लीज़ आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरे लेक्चर्स अपने स्टूडेंट्स को शेयर करें, अपने अन्य साथियों को भी शेयर करें। Thank you.